और मैं इनसे क्या पूछ रही थी विग्यापन क्यों नहीं डाला है मनीश क्योंकि विग्यापन बहुत महंगा होता है बहुत महंगा होता है उससे अच्छा इनोंने अगर कुरोना में आपके लिए काम किया आपके लिए सड़क पे उत्रे दोनों वो काम किया आज अगर मैं क कDavidu कि Priyanka Gandhi का पूरा एक पंदे का विद्यापन डल्वादो अखबार में पताी है आपको लाखों-क्रोरों का खर्चा रहे हैं भुछ बड़ाधा खर्चा होता है कि तो आप यह जो अँल्टम देखते हैं हर जगे मोधिजी हर जगे मोदी जी हर जगे अखबारों में देखते हैं टीवी पे देखते हैं मोदी जी मोदी जी मोदी जी ये मैं अपसे पूछना चाहती हूँ कि अगर एक विग्यापन के लिए लाग क्रोर रुपए लग जाते हैं तो ये जो सारे विज्ञापने, इनके पैसे कहां से आते हैं… कहां से आते हैं? मud flawi jis Мaudлы जी तो कहते है वो फकीर है हैंना… तो अगर वो फकीर है तो इनके कारयकाल में भाजप अपा तो सबसे अमीर पार्टी कैसे बनी और भेहन और भाईयों देश में नहीं दुनिया की सबसे अमीर पार्टी है बाजपा के ओफिस देखें आपने आपके जिले में ओफिस होगा हाँ अरे मैंने बहुत प्रयाज किया यूपी में कॉंग्रेस के ओफिस खुलवाने के लिए जहां कमरा मिल जाता था किराए पे उस पे हम बाड लगाके कॉंग्रेस का ओफिस खुलवा लेते थे इन लोगों की बड़ी-बड़ी इमारते बनी है किसने दिये उसके पैसे कहां से आए वो पैसे इन विज्यापनों के लिए इन ओफिसों के लिए मुझे बता दो एक तुम्हें भाजप्पा का एक नेता बता दो जो साधारन परिवार का है जो अमीर नहीं है बता दो सब के सब अच्छा खासा कमा रहे है ये पैसे कहां से आ रहे है ये जो सब बन रहा है इनका यह जो मीडिया है जिसमें धड़ा-धड़ इनके विग्यापन आते हैं, यह आपकी संपत्ती जो छीनी गई है ना यह सब होई है। मीडिया वाले मेरे भाई बैठें यहां, खड़ें हैं, मुफ्त में तो कुछ नहीं करतें ना, नहीं करतें। तो जब मीडिया इतना दिखा रही है, जुबे से शाम तक आप देखी रहे हो, तो कोई तो पैसे देता होगा। तो यह जो सारी देश की संपत्ती, बड़े बड़े उद्योगपत्यों को जा रही हैं, अम्बानी जी, अडानी जी, और भाजपा अमीर होती चली जा रही है यह पार्टी, तो इसमें कुछ समझने वाली बात है कि नहीं हैं बहनों और भाईयों।